जय हिंद दोस्तों, आज यूपी से हिंदुओं के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आई है। up goverment ने गोवंश की रक्षा के लिए 20 June 2020 को एक अध्यादेश पास कर दिया है, जिसके तहत गोवंश की हत्या एवं तस्करी तथा गोवंश को क्षति पहुंचाने पर सज़ा का प्रावधान किया गया है, जो गैंगस्टर एक्ट के तहत होगा। 20 June 2020 को उत्तर प्रदेश में गोवंशीय पशुओं की रक्षा और गोकशी की घटनाओं से संबंधित अपराध को रोकथाम के लिए योगी कैबिनेट ने गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश 2020 को मंजूरी दी है। अध्यादेश में साफ कहा गया है कि उत्तर प्रदेश में अब गोवंश को नुकसान पहुंचाने या फिर हत्या करने का अपराध गैर जमानती होगा। गोवंश की हत्या करने वाले पर गैंगस्टर एक्ट के तहत संपत्ति जब्त करने की कार्रवाई भी हो सकती है। अध्यादेश में गोवध के आरोपी को पोस्टर उसके मोहल्ले में लगाने का भी प्रावधान है। सरकार के मुताबिक इस अध्यादेश का उद्देश्य गोवध, गोवंश तथा गो तस्करी को रोकने के लिए किया गया है। अधिनियम 1955 को अधिक प्रभावी बनाना है। अधिनियम में संशोधन के प्रस्ताव को मंजूरी मिलने के बाद पहली बार में गोकशी का आरोप साबित होने पर तीन साल से लेकर दस साल तक की सज़ा का प्रावधान है। तीन लाख से लेकर पाँच लाख तक जुर्माने का भी प्रावधान है। वहीं दूसरी ओर दूसरी बार गोकशी का आरोप साबित होने पर जुर्माने और सज़ा दोनों का प्रावधान है। गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई और संपत्ति जब्त करने का भी प्रावधान किया गया है। गोवंश को क्षति एवं उनको अंगभंग करने तथा जीवन को खतरा पैदा करने के आरोपी को एक से लेकर सात साल तक की सज़ा और एक लाख से लेकर तीन लाख तक जुर्माने का प्रावधान है। गो तस्करी करते हुए पकड़ा गया अगर कोई तो उसके ऊपर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई होगी, जिसमें एक साल से लेकर पाँच साल तक की सज़ा एवं एक लाख से लेकर तीन लाख तक जुर्माने का प्रावधान है। गैंगस्टर एक्ट के तहत गैर जमानती वारंट इशू होगा, जिसके तहत उन्हें जमानत नहीं दिया जाएगा। up goverment ने 20 June 2020 को गोवंश हत्या को रोकने के लिए इस अधिनियम को पास करके यह दिख, साबित कर दिया कि yogi adityanath अपने वादे के प्रति जिम्मेदार हैं।
यूपी में गो तस्करी की घटना आए दिन सामने आते रहे हैं, जिसे देखते हुए सरकार इसे रोकने के लिए अध्यादेश को 20 June 2020 को पास करके गवर्नर के पास इसे कानून बनाने के लिए भेज दिया गया है और गवर्नर इसे पास करके कानून बनाने की स्वीकृति जल्द से जल्द प्रदान करने का अनुरोध भी किया गया है। आज हिंदुओं के लिए ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। हिंदू इस उपलब्धि के लिए yogi adityanath एवं यूपी कैबिनेट के शुक्रगुजार हैं। Proud to be hindu. बहुत कोई लोग आज इस न्यूज़ को yogi adityanath के उपलब्धि को गलत नज़र से देखेंगे, लेकिन मैं सभी हिंदू भाइयों से अनुरोध करता हूँ कि इसे सपोर्ट करें तथा इसे सब्सक्राइब, इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा इसे शेयर करें। धन्यवाद।